नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सुखाड़ राहत के तहत हर किसान परिवार को मिलेंगे पैंतीस सौ रुपये। सुखाड़ राहत के तहत हर किसान परिवार को पैंतीस सौ रुपये मिलेंगे। इसके लिए सभी प्रखंडों में किसानों का ई के वाई सी किया जा रहा है। किसानों को राहत देने के लिए जिले में बिरसा फसल विस्तार योजना एवं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन योजना के तहत कृषि विभाग द्वारा सभी प्रखंडों में बीजों का वितरण किया जा रहा है। बता दें, बिरसा फसल विस्तार योजना एवं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन योजना के तहत लैंप्स के माध्यम से किसानों को 90 प्रतिशत अनुदान पर चने का बीज उपलब्ध कराया जा रहा है। वहीं शत प्रतिशत अनुदान पर सरसों के बीज कृषकों को दिए जा रहे हैं। किसानों को अफीम की खेती छोड़कर दलहन, तेलहन आदि की खेती के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इस दौरान किसानों को मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना, उद्यान विभाग कृषि ऋण माफी योजना, बिरसा फसल विस्तार योजना, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना अंतर्गत सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली, टपक सिंचाई योजना, ब्लॉक चयन में पंजीकरण कराने के संबंधी जानकारी भी दी जा रही है। Ranchi समेत राज्य के कई इलाकों में सर्द हवा सताएगी। इससे Ranchi और उसके आसपास के जिलों में कनकनी बढ़ने के आसार हैं। इस दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट हो सकती है। इस दौरान कुहासा छाया रहेगा। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि खास तौर पर सुबह के समय मौसम काफ़ी सर्दीला होगा, ठंड बढ़ेगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि Ranchi समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में अगले 24 घंटे के दौरान ठंड बढ़ने के आसार हैं। इस बदलाव का असर दो से तीन दिनों तक रहेगा, लेकिन उसके बाद फिर उसमें कुछ कमी आएगी और न्यूनतम तापमान में कुछ वृद्धि भी होगी। आरक्षण विधेयक गया राजभवन, स्थानीयता विधि के पास। उन्नीस सौ बत्तीस या उसके पूर्व के खतियान के आधार पर झारखंडी पहचान और नियोजन में पात्रता से जुड़ा विधेयक अभी राज्यपाल तक नहीं पहुंचा है। ग्यारह नवंबर को राज्य सरकार ने विशेष सत्र बुलाकर Jharkhand में आरक्षण की सीमा बढ़ाने और खतियान के आधार पर पहचान से संबंधित विधेयक पारित किए थे। इन दोनों विधेयकों के प्रावधान को नवी सूची में शामिल करने का भी प्रस्ताव किया गया। नवी सूची में शामिल करने का अधिकार केंद्र सरकार को है। विधानसभा से पारित इन दोनों विधेयकों में शामिल प्रस्ताव राज्यपाल के माध्यम से ही राष्ट्रपति को भेजा जाना है। बता दें, आरक्षण सीमा बढ़ाने संबंधी विधेयक राजभवन भेजा गया है। हालांकि राजभवन ने विधेयक मिलने की पुष्टि नहीं की है। वहीं खतियान से संबंधित विधेयक विधि विभाग के पास ही है। विधि विभाग से विधेयक लौटने के बाद राज्यपाल को भेजा जाएगा। ऑनलाइन हाजिरी नहीं बनाने वाले शिक्षकों के वेतन पर जनवरी से रोक। Jharkhand में अब ऑनलाइन उपस्थिति नहीं बनाने वाले शिक्षकों का वेतन रोका जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में सभी जिलों को पत्र भेजा गया है। पत्र में कहा गया है कि सभी शिक्षकों को जनवरी से ई विद्यावाहिनी में दर्ज उपस्थिति के आधार पर वेतन दिया जाएगा। शिक्षक के जिस दिन की उपस्थिति ई विद्यावाहिनी में दर्ज नहीं होगा उस दिन उन्हें अनुपस्थित माना जाएगा। उस दिन के वेतन का भुगतान नहीं किया जाएगा।
उल्लेखनीय है कि राज्य में लगभग बीस हजार शिक्षक ई विद्यावाहिनी के माध्यम से उपस्थिति दर्ज नहीं करते हैं। बिना जानकारी के लंबी अवधि से गायब शिक्षकों के खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई की प्रक्रिया शुरू करने को कहा गया है। इसके तहत स्पष्टीकरण के साथ साथ समाचार पत्रों में विज्ञापन भी देने का निर्देश सभी जिलों को दिया गया है। Jharkhand के 12,000 स्कूलों में बेंच डेस्क का अभाव। Jharkhand के 12,000 सरकारी विद्यालयों में बेंच डेस्क की आवश्यकता है। इनमें से लगभग 1,000 स्कूलों में बेंच डेस्क नहीं है। शेष विद्यालयों के पास जो बेंच डेस्क है वह पर्याप्त नहीं है। राज्य के प्राथमिक से लेकर हाई स्कूल तक में बेंच डेस्क की कमी है। विद्यार्थी जमीन पर बैठकर पढ़ाई करते हैं। बरसात में जब जमीन भीग जाती है तब नीचे बैठने में विद्यार्थियों को परेशानी भी होती है। बता दें, प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के पास इतनी राशि भी नहीं है कि वे अपने स्तर से बेंच डेस्क क्रय कर सके। बेंच डेस्क क्रय को लेकर विभाग के स्तर पर भी कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है। Jharkhand देश में पहला ऐसा राज्य जहां बांटे गए फॉरेस्ट सॉइल हेल्थ कार्ड। पृथ्वी का भूक्षरण एवं मृदा की उपजाऊ क्षमता का तेजी से हास्य होता जा रहा है। साथ ही दिन ब दिन हरियाली कम होती जा रही है एवं उपजाऊ धरती सिकुड़ रही है। आज पूरा विश्व धरती के इस मृदा अपरदन एवं बढ़ते मिट्टी कटाव से काफ़ी चिंतित है। Jharkhand का वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग भी धरती की इस विषम परिस्थिति से चिंतित है। सारी दुनिया के साथ साथ इस भू संरक्षण एवं मृदा संरक्षण हेतु जन जागृति पैदा करने के लिए प्रयत्नशील है। पूरे देश में पहली बार Jharkhand में सभी वन प्रमंडल पदाधिकारियों को फॉरेस्ट सॉइल हेल्थ कार्ड बांटा गया है। उक्त बातें वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अपर मुख्य सचिव एवं खियागते ने विश्व मृदा दिवस के अवसर पर आयोजित सेमिनार को संबोधित करते हुए कही है। Jharkhand कांग्रेस के 24 जिले में 25 जिला अध्यक्ष नियुक्त। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने Jharkhand के 25 जिला अध्यक्षों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर यह जानकारी दी। इसमें कहा गया है कि Jharkhand प्रदेश कांग्रेस की सिफारिशों को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने मंजूरी दे दी है। सभी 25 जिला अध्यक्षों की नियुक्ति तत्काल प्रभाव से लागू हो गई है। Ranchi जिला में दो अध्यक्ष बनाए गए हैं, एक टाउन के और एक ग्रामीण क्षेत्र के। बता दें, कांग्रेस के जिला अध्यक्षों की सूची में किसी अल्पसंख्यक को जगह नहीं दी गई है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति के मुताबिक कुमार राजा को Ranchi शहर का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जबकि डॉक्टर राकेश किरण महतो को Ranchi ग्रामीण का अध्यक्ष बनाया गया है। 10 दिसंबर को जमशेदपुर और 11 को Ranchi में हॉकी विश्व कप 2023 की ट्रॉफी। हॉकी विश्व कप 2023 की ट्रॉफी 10 और 11 दिसंबर को Jharkhand में रहेगी। 10 दिसंबर को यह ट्रॉफी लौह नगरी जमशेदपुर में लाई जाएगी, जबकि 11 दिसंबर को Jharkhand की राजधानी Ranchi में लाई जाएगी।
बता दें, उड़ीसा में अगले साल पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन किया जाएगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने पुरुष हॉकी विश्व कप की ट्रॉफी का अनावरण किया है। इसके साथ ही इस ट्रॉफी को पूरे देश में घुमाने की शुरुआत भी हो गई है। हॉकी की ट्रॉफी के लॉन्चिंग के अवसर पर मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, उड़ीसा के खेल मंत्री, उड़ीसा सरकार के खेल सचिव बिनिल सर, हॉकी इंडिया के महासचिव भोलानाथ सिंह, हॉकी इंडिया के कार्यकारी निदेशक आर के श्रीवास्तव उपस्थित थे। पंकज मिश्रा को रिम्स से सीआईपी में शिफ्ट किया गया। साहेबगंज जिला में अवैध खनन और टेंडर मैनेज करने के आरोपी और Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को Ranchi के रिम्स अस्पताल से सीआईपी शिफ्ट कर दिया गया है। पंकज मिश्रा को सोमवार को कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच सीआईपी शिफ्ट कर दिया गया। पंकज मिश्रा का सीआईपी के ओपीडी में इलाज शुरू हो गया है। रिम्स से बारह बजकर तीस मिनट पर इसे इलाज के लिए सीआईपी ले जाया गया। बता दें, रिम्स के मेडिकल बोर्ड ने पंकज मिश्रा को सीआईपी शिफ्ट करने की सलाह दी थी। रिम्स की बदहाली पर बीजेपी का प्रदर्शन। रिम्स की अव्यवस्था पर बीजेपी एक दिवसीय धरना दिया। धरना रिम्स के डायरेक्टर कार्यालय के बाहर दिया गया। धरना प्रदर्शन में शामिल बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने रिम्स की बदहाली पर सवाल उठाए। भाजपा ने कुछ दिनों पहले हाई कोर्ट ने भी रिम्स प्रबंधन को फटकार लगाई को अहम मुद्दा बनाते हुए घेरा है। प्रदर्शन में मौजूद राज्यसभा सांसद ने कहा है कि आज से तीन साल पहले रिम्स की ऐसी व्यवस्था नहीं थी, लेकिन जब से झामुमो की सरकार आई है तब से रिम्स की बदहाली का मंजर देखने को मिल रहा है। हर दिन रिम्स अपनी इसी बदहाली के कारण मीडिया में बना रहता है। बोकारो में ग्यारहवीं की छात्रा से छेड़खानी के खिलाफ परिजनों का स्कूल में हंगामा। बोकारो के सेक्टर चार स्थित मिथिला एकेडमी पब्लिक स्कूल के म्यूजिक टीचर धीरेन्द्र तिवारी पर ग्यारहवीं की एक छात्रा ने छेड़खानी का आरोप लगाया है। छात्रा के अनुसार पिछले शुक्रवार को उसे शिक्षक ने छेड़खानी की थी। इसके बाद छात्रा ने इसकी लिखित शिकायत स्कूल के प्राचार्य से की। शिक्षक पर कार्रवाई की मांग को लेकर सोमवार को छात्रा के परिजन और अन्य महिलाएं स्कूल पहुंची और आरोपी शिक्षक के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग करते हुए हंगामा किया। इधर स्कूल के प्राचार्य अशोक पाठक ने कहा है कि शिक्षक को निलंबित कर दिया गया है, आगे की कार्रवाई की जा रही है। लोहरदगा के सेन्हा लैंप्स से चौदह लाख का धान गायब। राज्य सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से धान की खरीदारी करती है। किसानों से धान की खरीद धान क्रय केंद्र और लैंप्स के माध्यम से होती है। यहीं से गड़बड़ी शुरू हो रही है। बता दें, लोहरदगा में धान खरीदी में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। यहाँ सेन्हा प्रखंड के बुट्टी लैंप्स से चौदह लाख उनतीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये का करीब चार सौ पंचानवे क्विंटल धान गायब हो गया। यह धान न तो लैंप्स के पास होने की बात कही जा रही है और न ही मिलर के पास। फिर यह धान गया तो कहाँ गया? अब इस मामले को लेकर लैंप्स अध्यक्ष, सहकारिता विभाग और जिला आपूर्ति कार्यालय एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं। इस मामले को लेकर जब जांच पड़ताल हुई तो परत दर परत खुलने लगी है।
तेरहवीं राष्ट्रीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता में नौ गोल्ड जीत Jharkhand तीसरे नंबर पर। महाराणा प्रताप स्पोर्ट कॉलेज देहरादून में तेरहवीं राष्ट्रीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का समापन हो गया है। दो दिवसीय प्रतियोगिता में मेजबान राज्य ने छत्तीस गोल्ड मेडल लेकर प्रथम स्थान प्राप्त किया। वहीं दूसरे नंबर पर पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश पंद्रह गोल्ड व तृतीय स्थान पर Jharkhand नौ गोल्ड मेडल लेकर ऊपरी पैदान में रहे हैं। बता दें, नेशनल ताइक्वांडो प्रतियोगिता चार वर्गों में आयोजित की गई। जूनियर वर्ग, कैडेट वर्ग, सब जूनियर वर्ग और सीनियर वर्ग में 16 राज्यों के 460 ताइक्वांडो प्रतियोगियों ने भाग लिया है। सरकारी स्कूल में शत प्रतिशत बच्चों का कब खुलेगा बैंक खाता? Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सभी बच्चों का बैंक अकाउंट अब तक नहीं खुल पाया है, जबकि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले एक से पाँच वर्ग के बच्चों का बैंक खाता निःशुल्क और जीरो बैलेंस पर खोलने का निर्देश है। बता दें, समग्र शिक्षा के अंतर्गत सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों का बैंक खाता खोलना अनिवार्य है। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने इसके लिए निर्देश भी कई बार जारी किए हैं, लेकिन हकीकत यह है कि आज भी Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सभी बच्चों का बैंक अकाउंट नहीं खुल पाया है। राज्यपाल ने कुरमाली पुस्तक केहनी रे मोर बेहनी का विमोचन किया। वयोवृद्ध साहित्यकार डॉक्टर सुरेंद्र नाथ महतो लिखित कुरमाली भाषा की पुस्तक केहनी रे मोर बेहनी का विमोचन सोमवार को राज्यपाल रमेश बैस ने किया। बता दें, इक्यानवे वर्षीय सुरेंद्र नाथ महतो रेलवे में राजभाषा के अधिकारी भी रह चुके हैं और कुरमाली भाषा के विकास और इसे पहचान दिलाने के लिए प्रयासरत हैं। इनकी इस पुस्तक में बच्चों के लिए दस लोक कथाओं का संकलन है, जिसमें सामाजिक अंधविश्वास, चमत्कार, आश्चर्य, चतुराई और धूर्तता के संबंध में बच्चों को जागरूक करने का प्रयास किया गया है। गुमला में कांग्रेस का भारत जोड़ो यात्रा संपन्न। पीएम नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में नफरत चरम पर है, महँगाई चरम पर है, बेरोजगारी चरम पर है। इन सभी वजहों से कहीं न कहीं देश टूट रहा है। इस टूटते हुए देश को जोड़ने के लिए राहुल गांधी द्वारा कश्मीर से कन्याकुमारी तक 3500 किलोमीटर तक भारत जोड़ो यात्रा की जा रही है। उक्त बातें Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने सोमवार को तेलंगा खड़िया स्टेडियम गुमला में कही। वे कांग्रेस के भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम में शामिल होने आए थे। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व विधायक सुखदेव भगत ने कहा है कि Jharkhand में नफरत का जो सिलसिला चल रहा है, उसे हम भारत जोड़ो यात्रा से भाईचारगी में बदल रहे हैं। हजारीबाग के बारह सौ अंठानवे बेरोजगारों का होमगार्ड में चयन के बाद भी संकट। हजारीबाग जिला के बारह सौ अंठानवे चयनित होमगार्ड के नव नामांकन प्रक्रिया डेढ़ वर्ष बाद भी पूरा नहीं हुई है। इस प्रक्रिया को पूरी कर गृह रक्षकों को नव नामांकित करने के लिए सरकार के संयुक्त सचिव ने सत्रह नवंबर को पत्र भेजा है। संयुक्त सचिव प्रदीप तिग्गा ने पत्रांक संख्या अड़तालीस अड़तीस के माध्यम से पत्र भेजा है। इसके पूर्व 20 जून को पत्रांक संख्या अट्ठाईस छिहत्तर और 22 सितंबर को पत्रांक संख्या इकतालीस सैंतालीस पत्र भेजा गया।
उक्त आदेश के बावजूद अब तक होमगार्ड नव नामांकन प्रक्रिया शुरू नहीं हुआ है। बता दें, बारह सौ अंठानवे सफल अभ्यर्थी डीसी व होमगार्ड कार्यालय का चक्कर काट रहे हैं। Jharkhand में बिजली संकट जारी, 205 करोड़ का भुगतान जरूरी। राज्य में व्यस्त समय के दौरान लोड शेडिंग और स्थानीय खराबियों के कारण हो रही बिजली कटौती से लोगों की परेशानी बढ़ रही है। परीक्षाएं नज़दीक आने से छात्राओं की चिंता भी बढ़ी है। जेबीवीएनएल पर व्यस्त समय के दौरान बिजली की अधिक मांग की स्थिति में इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से अतिरिक्त बिजली खरीद पर रोक कायम है। जेबीवीएनएल अब तक 205 करोड़ रुपए का बकाया भुगतान नहीं कर पाया है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बिजली संकट से निपटने की तैयारी की मंगलवार को समीक्षा करेंगे। सरकार बिजली आपूर्ति सामान्य करने में जुटी हुई है। Jharkhand में सीएम फेस के लिए भाजपा करा रही सर्वे। Jharkhand में बीजेपी मिशन 2024 में तेजी से जुट गई है। Jharkhand में सीएम फेस के लिए बीजेपी सर्वे करवा रही है। सांसदों विधायकों के कामकाज भी आकलन हो रहा है। Jharkhand की मौजूदा विधानसभा ने अगर अपना कार्यकाल पूरा कर लिया तो आगामी चुनाव 2024 के आखिरी महीने में होंगे। लेकिन राज्य में रह रहकर जिस तरह के सियासी तूफान खड़े हो रहे हैं, उसमें तय वक्त से पहले भी चुनाव की दस्तक हो जाए तो आश्चर्य नहीं होगा। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी चुनावी रणनीति के मंथन में जुट गई है। इसी कड़ी में पार्टी नेतृत्व तो अगले चुनाव में बीजेपी के लिए सीएम फेस को लेकर सर्वे करा रहा है। एक पीआर एजेंसी को इसका जिम्मा सौंपा गया है, जो राज्य की सभी पंचायतों में राय मशवरा कर रही है। बाल विवाह ने Jharkhand की बढ़ाई चिंता। Jharkhand में बाल विवाह बाल विवाह के विषय पर कार्यशाला आयोजित किया गया। राजधानी Ranchi में कार्यशाला का आयोजन हुआ, जिसमें बाल विवाह की रोकथाम को लेकर चर्चा की गई। बाल विवाह का प्रचलन अब भी कई जिलों में है। देश भर के आंकड़े की बात करें तो बाल विवाह के मामले में Jharkhand तीसरे स्थान पर है, जो वाकई चिंता का विषय है। बता दें, सोमवार को बाल विवाह के विषय पर कार्यशाला आयोजन किया गया। Jharkhand में बाल विवाह की रोकथाम को लेकर Ranchi में कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें इसके हालिया आंकड़ों पर चर्चा की गई। धन्यवाद।